Hello friends, अगर आप pm kisan samman nidhi के लिए ऑनलाइन मोबाइल के माध्यम से registration करना चाहते हैं तो उसी का कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। साथ ही साथ फ्रेंड्स, अगर आपने पहले registration कर रखा है, किसी कारण से फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया गया है तो उसमें आप कैसे correction कर सकते हैं उसका भी प्रोसेस इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। वीडियो पूरा देखिएगा। अगर कोई भी डाउट हो तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं। चैनल पे पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ subscribe भी कर लीजिएगा।
ब्राउज़र में pm kisan samman nidhi search करने पर आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो हो जाएगा। तो आपको न्यू फार्मर registration पर क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे Aadhaar number, mobile number, state, captcha डाल के गेट ओटीपी पर क्लिक करना होगा। ओटीपी यहाँ पे डाल के आपको सबमिट कर देना होगा। अगर आप फॉर्म में correction करना चाहते हैं तो नीचे स्क्रॉल करके updation of self registered farmer यहाँ पे आपको क्लिक कर देना होगा। Then यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर कैप्चा डाल के सर्च पर क्लिक करेंगे, मोबाइल नंबर शो हो जाएगा। फिर से कैप्चा डाल के आपको गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक करना होगा। मोबाइल पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालेंगे आप। उसके बाद यहाँ पे जैसे आप फिर से कैप्चा डाल के सबमिट करेंगे, आपका जो है डिटेल्स जैसे आपने फॉर्म अप्लाई किया था वो यहाँ पे इस तरीके से कुछ शो हो जाएगा। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आप इसमें जो भी फॉर्म अप्लाई किए तो कुछ भी गलती को correction कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका स्टेट डिस्ट्रिक्ट शो हो जाएगा, तहसील यहाँ से आपको डाल देना होगा। Then उसके बाद जो भी आपका ब्लॉक होगा वो ब्लॉक यहाँ पे डाल देना होगा। Then village select कर देना होगा। अब यहाँ पे आपका नाम शो हो जाएगा फार्म का, जेंडर यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। Then उसके बाद कैटेगरी जो होगी वो कैटेगरी यहाँ से आपको फिर से चूज कर लेना होगा ना। उसके बाद फ्रेंड्स हेक्टेयर में जो आपका फार्मर होगा वो आप यहाँ पे टाइप कर लेंगे। आधार कार्ड नंबर शो हो जाएगा, डिटेल्स आपकी शो हो जाएगा, फादर नेम शो हो जाएगा। यहाँ पे लैंड registration आईडी ये मस्ट है फ्रेंड्स, ये आप अगर गलत डालते हैं तो आपका जो है रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये आप कैसे कहाँ से पता कर सकते हैं उसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आगे बताया हूँ। तो यहाँ पे आपको ब्राउज़र में सर्च करना होगा, जैसे कि ये आपकी खतौनी आ जाएगी। तो यहाँ पे साइड में ऊपर देखेंगे तो आपका जो खाता नंबर यहाँ पे लिखा हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप आगे देखेंगे तो आपका गाटा संख्या शो हो जाएगा। यहीं पे बीच में फ्रेंड्स जो देखेंगे आपका लैंड registration आईडी ये रेड कलर में शो हो रहा है, ये बीच में कॉलम में होगा, इसको आपको कॉपी करके यहाँ पे डाल देना होगा। बाकी अगर आप इसको डाउनलोड करना नहीं जानते हैं तो comment कीजिएगा, इसकी डेडिकेटेड वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी, देख के फिर से आप अपना जो है correction कर लीजिएगा। अब यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे सबमिट कर देना होगा। मनधन योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो इसमें आपको महीने कुछ राशि जमा करनी होती है, साठ वर्ष के बाद आपको यहाँ पे किस्त मिलने लगती है। तो यहाँ पे पूरा डिटेल्स आप देख सकते हैं जो आपने यहाँ पे आप अप्लाई किया होगा, सबमिट किया होगा। तो यहाँ पे नीचे आप अपना गाटा नंबर, खसरा संख्या, ये पूरा डिटेल से देख के मैच कर लीजिएगा। खतौनी से सब कुछ डिटेल से भरना होगा। अब यहाँ से ज़मीन जो है आपके नाम से कब से आई है, तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देखिए देख, देख सकते हैं लैंड ट्रांसफ़र स्टेटस में यहाँ पे जब आपकी लैंड आपके नाम आई है वो यहाँ पे डेट आपको चूज कर लेना होगा। उसके बाद लैंड ट्रांसफ़र डिटेल्स में यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके फादर के डेट के बाद आपके नाम ट्रांसफ़र हुई है वो तो वो आप यहाँ पे टाइप कर देंगे। Then उसके बाद यहाँ पे आपको फ्रेंड्स नो पे रहने देना होगा। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स आपको डॉक्यूमेंट में आधार नंबर जो कि होगा यहाँ पे आपको लिखना होगा। सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट फ्रेंड्स जो आपको यहाँ पे अपना खसरा नंबर होगा या खाता संख्या की जो खतौनी होगी वो आधार कार्ड दोनों को पीडीएफ फॉर्म में मर्ज कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पे जैसे आप सबमिट करेंगे आपका स्टेटस देखें सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है। ये जो आपका registration आईडी होगा वो आपका आधार नंबर ही हो, होगा आपका registration आईडी, तो स्टेटस उसी से आप चेक कर सकते हैं। बाकी कोई डाउट हो तो comment करके पूछ सकते हैं।